हेलो दोस्तों मेरा नाम अंशुमन है और आप अक्सर सोशल इशूस पर मेरी पोईट्री सुनते होगे आज मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर पोईट्री लेकर आऊँ इस बात से फर्ग नहीं पड़ता कि आप लड़का हो या लड़की हो आप इसको एंड तक सुनो और समझो कि मैं क्या कहना चाता हूँ मैंने लैप्टॉप पे लिखा है आपको पढ़के सुनाता हूँ कि सुना है कि एक लड़का पिट गया भरे बाजार में कोई बचाने नहीं आया उसे भीड थी हजार में लड़के ही गलत होते हैं साहब क्योंकि यही खबर बिकती है अकबार में उन्हें लगता है कि आसान है लेकिन बहुत मुश्किल होता है या लड़का होना भी संसार में माना की औरतों पर जुल्म जादा होता है, लेकिन लड़के भी पीडित हैं, वो भी दर्द के हिस्से हैं. माना की कुछ लड़के बहुत गलत करते हैं, लेकिन शरीप लड़कों के भी किस्से हैं. विमेन इंपावर्मेंट की जरूरत है, लेकिन मेन इंपावर्मेंट पर भी बात करो, बैलेंज रखना है ना सोसाइटी को, तो फिर कानून बराबर कर लाओ और इक्वल राइट्स के साथ चलो. रेप के खिलाफ हम भी आवाज उठाते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं, हाथों पर बैंडेज, काले लग जाते हैं, लेकिन किसी लड़के के साथ गलत होता है, तो फिर क्यूं समाज के मुँपर ताले लग जाते हैं? सबको पता है कि कुछ लड़कियां अपने अधिकारों का गलत इस्तेमाल करती हैं, थोड़े क्लाउट के लिए, थोड़े शाउट आउट के लिए और थोड़े से क्राउड के लिए भरे बाजार में किसी मासूम के खिलाफ बवाल करती हैं, मामला कुछ भी हो लेकिन सूल लड़के को पीटना है फेमिनिजम तो I am so sorry we are not same and don't play this dirty game, लड़कियां कंधे से कंधा मिलाओ यार हम साथ देंगे, हम गिराएंगे नहीं, उल्टा तुम फिसलोगी तो हम हाथ देंगे, अब तो होसले बुलंद है, आवाज लाउड है, ओलम्पिक भी लड़कियां ज सिर्फ जिसम नहीं नोचते, हम मन से सच्चे हैं, हे लड़कियों हमें भी समझो यार, हम लड़के हैं और अच्छे हैं, फिर से रिपीट करता हूँ कि हम लड़के हैं और अच्छे हैं, फिर से रिपीट करता हूँ, हम लड़के हैं और अच्छे हैं, दोस्तों लखनव के उस traffic signal पर जो कुछ भी हुआ पूरे देश ने देखा और सबको बुरा लगा ऐसे कई सारे incidents आते हैं जिने देख के बहुत डर सा लगता है और मैं genuinely पूछना चाहता हूं कि किसे किसने हक दिया है किसी को physically इतना assault करने पर हमारे देश में कुछ ऐसा law आना चाहिए equal का law जिसमें लड़का लड़की दोनों equal रहे कोई किसी के साथ कुछ गलत ना कर से सके इस तरीके से मन में एक डर रहे कई वर मैं यह सोचके डरता हूँ कि मैं एक लड़का हूँ कल को किसी चौराहे पे किसी public place पे कोई argument अगर हो जाता है किसी लड़की से और मुझे चार चाहटे लगा या मेरे साथ इस देश का कोई भी लड़का क्या कर लेगा कुछ नहीं कर सकता इसलिए एक ऐसा law आना चाहिए जिसमें सबको बराबर का हिस्सा मिलना चाहिए जिसमें कोई किसी को physically assault नहीं कर सकता यह law आना चाहिए आई होब आपको यह poetry अच्छी लगी अगर आपको यह poetry अच्छी लगी तो इसको जादा से जादा social awareness के लिए प्लीज शियर करो थैंक यू और हाँ एक और बात हम लड़के हैं और हम अच्छे हैं थैंक यू